इंग्लिश कैसे सीखें यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है इस क्लास में हम इस स्टोरी के एक एक वर्ड के उचारान को लिखकर इसे ट्रांसलेट करेंगे और इसकी वर्ड मीनिंग आपको लिखकर बताएंगे जिससे आपको इंग्लिश पढ़ने के साथ-साथ उसकी मीनिंग भी निकाल लाए और आपको धिरे-धिरे इंग्लिश आने लगे ये वीडियो पूरी देखिएगा इसमें बहुत से वर्ड्स हैं जो आप डेली बोलने में यूज़ कर सकते हैं इसी के साथ आप करते हैं इस वीडियो को लाइक और मैं करता हूँ शुरू ट्रू लव सच्चा प्रेम ट्रू का मतलब होता है सच्चा लव प्रेम या फिर जिसे हम कहते हैं प्यार सच्चा प्यार कबूतरों का एक जोड़ा जोड़ा आफ पीजन्स कबूतरों का लीवड रहता था अन आ बनियान ट्री एक बरगत के पेड़ पर बनियान ट्री का मतलब है बरगत का पेड़ डिवरिंग डे टाइम दे टाइम दिन के दवरान यानि दिन में दा मेल पीजन्स मादा कबूतर वुड फ्लाई उड़ जाता इन सर्च ओव फूड खाने की तलाश में एंट और रिटर्न और वापस आता अट डस्क शाम होते और वो शाम होते वापस आता दिन में वो मादा कबूतर उड़ जाता खाने की तलाश में और शाम होते घर वापस आता इन सर्च ओफ का मतलब होता है की तलाश में की तलाश में फूड का मतलब होता है खाना रिटर्न वापस आना वापस आना फ्लाई उड़ना वुड फ्लाई है तो उड़ जाता बट लेकिन वन एवनिंग एक शाम को इट वाज रिनिंग बारिश हो रही थी और और ही डिड़न्ट टर्न अप वा वापस नहीं आया तिल लेट लेकिन एक शाम बारिश हो रही थी और वो काफी देर तक वापस नहीं आया लेट का मतलब है देर His wife उसकी पत्नी got really worried वास्तों में चिंतित हो गई really का मतलब है वास्तों में वास्तों में वास्तों में वरीड चिंतित got worried है तो चिंतित हो गई just then तभी she saw उसने देखा a bird catcher एक चिडिया पकड़ने वाले को bird catcher का मतलब है आखे टक या फिर चिडिया पकड़ने वाला saw का मतलब है देखा she उसने यानि उस मादा कब उतर ने ध्यान दीजेगा यहां मैंने mail का मतलब मादा बता दिया था लेकिन यहां पर mail का मतलब नर होगा coming towards her tree उसकी पेड़ की तरफ आते हुए coming का मतलब है आते हुए towards की और हर tree उसके पेड़ की तरफ holding a cage एक पिंजरा पकड़े हुए in which जिसमें her husband उसका पती had been captured कैड़ था जिसमें उसका पती कैड़ था या फिर पकड़ लिया गया था husband का मतलब होता है पती had been captured पकड़ लिया गया था cage का मतलब होता है पिंजरा her world उसकी दुनिया seemed to fall apart तूटी नजर आने लगी उसकी दुनिया तूटी नजर आने लगी fall apart का मतलब है तूटा या फिर अलग हुआ दा बर्ड कैचर वो चिड़िया पकड़ने वाला was all wet पूरी तरह से भीगा था in the rain बारिश में बारिश में वो चिड़िया पकड़ने वाला पूरी तरह से भीगा था wet का मतलब है भीगा था भीगा था so इसलिए he took shelter उसने पनाह ली under the banana tree उस बर्गत के पेड़ के नीचे इसलिए उसने उस बर्गत के पेड़ के नीचे पनाह ली shelter का मतलब होता है पनाह लेना पनाह लेना दा वाइफ पीजन वो पत्नी कबूतर flew down नीचे उतरी collected इकठा किया some tweaks खुश टहनियों को and or mid a fire और आग जलाई near the bird catcher उस चिडिया पकड़ने वाले के पास उस चिडिया पकड़ने वाले के पास उसने आग जलाई she said उसने कहा you look hungry तुम भूखे लगते हो hungry का मतलब होता है भूखा लुख लगते हो या फिर दिखते हो I will jump मैं कूद जाऊंगी into this fire इस आग में मैं इस आग में कूद जाऊंगी jump का मतलब होता है कूदना will jump है तो कूद जाऊंगी when tender जब नर्म हो जाऊंगी यानि मैं जब पक जाऊंगी you can eat me up तुम मुझे खा सकते हो eat up का मतलब होता है खाना can eat me up है तो मुझे खा सकते हो the bird catcher वो चिडिया पकरने वाला was surprised आशर चकित हुआ वो चिडिया पकरने वाला आशर चकित हुआ why do you want to die तुम क्यों मरना चाहती हो die का मतलब होता है मरना want चाहना why do you want to die है तो तुम क्यों मरना चाहती हो she replied उसने जवाब दिया किसने उस मादा कब उतरने my life मेरी जिंदगी is meaning less बे मतलब हो जाएगी without my husband बिन मेरे पती के मेरी जिंदगी मेरे पती के बे मतलब हो जाएगी whom you are going to kill जिसे तुम मारने जा रहे हो anytime anytime या फिर जिसे तुम किसी भी समय मार दोगी anytime का मतलब है किसी भी समय the bird catcher's heart उस चिडिया पकड़ने वाले का दिल soft end नर्म पढ़ गया उस चिडिया पकड़ने वाले का दिल नर्म पढ़ गया heart का मतलब होता है हिर्दय या फिर दिल soft end नर्म पढ़ गया नर्म पढ़ गया he said उसने कहा I can't be so selfish मैं इतना मतलबी नहीं हो सकता selfish का मतलब होता है मतलबी can't be so selfish नहीं हो सकता इतना मतलबी who can separate जो अलग कर दे such a loving couple इस प्रेमी जोड़े को इस प्रेमी जोड़े को अलग कर दे मैं इतना मतलबी नहीं हो सकता separate का मतलब होता है अलग करना अलग करना या फिर अलग होना loving couple प्रेमी जोड़ा प्रेमी जोड़ा और उसके पती को आजाद कर दिया free का मतलब है आजाद set free है तो आजाद कर दिया cage पिंजरा open खोल दिया the pigeon couple वो कबूतर का जोड़ा was overwhelmed बहुत खुश हुए to be reunited फिर से मिलकर फिर से मिलकर वो कबूतर के जोड़े बहुत खुश हुए overwhelm का मतलब होता है आत्म वी भोर हो जाना या फिर बहुत ज़्यादा खुश हो जाना reunited फिर मिलकर moral moral हमें क्या मिलती है नैतिक सिक्षा क्या मिलती है इस कहानी से true love सच्चा प्रेम कैन मिल्ट पिखला सकता है even a hard heart किसी भी कड़े हिर्दय को किसी भी कड़े हिर्दय को भी सच्चा प्रेम पिखला सकता है उमीद करता हूं इस क्लास में बताएगे word meanings और sentences आपको अच्छे लगे होंगे सबसे अच्छा वट कौन सा लगा इसे comment box में ज़रूर बताएगा इससे तरह की वीडियो के साथ सार धेर सारी reading की translation की और बहुत से English सीखने वाली वीडियो पाने के लिए चाल को सबस्क्राइब कीजिए और यह वीडियो किसी ने किसी अपने डोस्त को मित्र को परिवार व